थ्योरी और प्रैक्टिकल में फर्क होता है सत्या।
नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे फिल्म jigra की, जिसका निर्देशन किया है वसंत बाला ने और इस फिल्म में हमें alia bhatt, वेदांग रैना मुख्य भूमिकाओं में देखने को मिल रहे हैं। jigra एक अनोखी और अलग फिल्म है जो इस सवाल उठाती है कि आप अपनों के लिए कितनी दूर तक जा सकते हो और क्या कर सकते हैं। इस फिल्म के इमोशनल सीन्स हमें अंदर तक छू लेते हैं और फिल्म की कहानी भाई बहन के रिश्ते को और उसकी गहराई को बहुत ही खूबसूरत तरीके से पेश करती है। आलिया की एक्टिंग इस फिल्म में सबसे बड़ी ताकत है क्योंकि उन्होंने अपने किरदार में पूरी तरह से जान डाल दी है, फिर चाहे उनके एक्शन सीन्स हो, इमोशन सीन्स हो या फिर एक प्रोटेक्टिव सिस्टर का रोल हो, उन्होंने इतना बढ़िया परफॉर्मेंस दिया है कि इस फिल्म के लिए अगर alia bhatt को नेशनल अवार्ड भी मिल जाए तो कोई हैरान करने वाली बात नहीं है। वही दोस्तों वेदांग रैना का काम भी काफी बढ़िया और उस बंदे ने इस फिल्म में इतना बढ़िया काम किया है कि उनके आप फैन बन जाओगे। मतलब कि यहाँ पर वेदांग रैना और alia bhatt की जो भाई बहन की केमिस्ट्री ना, वो स्क्रीन पर देखने में पूरी तरह से लाजवाब है। यहाँ पर दोस्तों फिल्म शुरू होती है और कुछ देर में ही आप इस movie से अच्छे खासे कनेक्ट हो जाते हो। उसके बाद फिल्म फर्स्ट हाफ तक आपको पूरी तरह से एंटरटेन करती रहती है, लेकिन सेकंड हाफ में इस फिल्म की कहानी और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग हो जाती है और फिल्म फिल्म में आपको कई ट्विस्ट और टर्न देखने को मिलते हैं। फिल्म के जो लास्ट के 20 मिनट है वो पूरी तरह से होश उड़ा देने वाले हैं। हालांकि दोस्तों बात करें फिल्म की टेक्निकल चीजों के बारे में तो सबसे पहले आपको बता दें कि फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक पूरी तरह से लाजवाब है। वही फिल्म के विजुअल इतने शानदार है और जिस तरह से एक्शन सीन्स को फिल्माया गया है लाजवाब। मतलब कि यहां पर alia bhatt के भी जो एक्शन सीन्स है ना, उन्हें देखकर आप सीटी और ताली बजाओगे। यहां पर दोस्तों वसंत बाला का डायरेक्शन इतना कमाल का है कि जब आप इस फिल्म को देखने बैठोगे और जब तक ये फिल्म खत्म हो जाएगी, जहां तक ये फिल्म आपको एक सेकंड के लिए भी ध्यान हटाने नहीं देगी। मतलब कि स्क्रीन प्ले पूरी तरह से दमदार है। वही फिल्म में जगह जगह पर कुछ नया आता रहता है जिसके चलते आपका इंटरेस्ट एंड तक बना रहता है। तो यहाँ पर वसंत बाला ने अपने करियर की एक और कहीं ना कहीं बेस्ट फिल्म बनाई है। तो दोस्तों ओवरऑल यही कहूंगा कि jigra एक ऐसी फिल्म है जिस फिल्म के अंदर आपको एक्शन, ड्रामा, इमोशन, भाई बहन का प्यार और एक कंप्लीट एंटरटेनमेंट का पैकेज मिलता है। तो अगर आप भी इस हफ्ते एक अच्छी फिल्म देखना चाहते हैं तो jigra फिल्म को देखिए, कसम से मजे आएंगे। खास करके इस फिल्म को अगर फैमिली के साथ देखोगे ना तो इसे देखने का जो मजा है वो हजार गुना बढ़ जाएगा, क्योंकि इस तरह की फिल्में बॉलीवुड में बहुत कम बनती है। जी हाँ दोस्तों, ये बॉलीवुड की बाकी सब फिल्मों से काफी ज्यादा अलग फिल्म है जिस फिल्म को सपोर्ट करना बनता है, क्योंकि फिल्म में आपको सब कुछ मिलेगा जो कि आप सोचकर जाओगे। तो मैं इस फिल्म को दूंगा 4 आउट ऑफ 5 स्टार और आपको रिकमेंड करूंगा कि इस फिल्म को जरूर देखना, फिल्म काफी शानदार है। हालांकि दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म ने रिलीज होते ही पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर धमाकेदार कमाई भी कर ली है, जिससे एक बात और क्लियर हो गई कि आज के समय में alia bhatt का स्टार पावर कितना ज्यादा है। तो एंड ऑफ the day यही कहूंगा कि फिल्म को मिस मत करना, फिल्म काफी बढ़िया है।